मंदिर से लौटते वक्त यदि भिखारी दिख जाता है तो तुरंत यह तीन काम कभी मत करना। दोस्तों, आज के समय यदि आप किसी भी मंदिर में दर्शन करने के लिए जाते हैं तो आपको मंदिर के बाहर भिखारी जरूर बैठे हुए दिखाई देते हैं। इस वीडियो के जरिए आज हम आपको बताएंगे कि आपको मंदिर के बाहर बैठे हुए भिखारी के साथ कौन से कार्य होते हैं जो नहीं करने चाहिए। आइए जानते हैं दोस्तों, आज के समय बहुत से लोग भिखारी से जुड़ी इस गलती को करते हैं और फिर इस गलती के कारण ही वह बाद में पछताते हैं। दोस्तों, कुछ लोग यदि मंदिर में दर्शन करने के लिए जाते हैं, यदि वह मंदिर से लौट कर आते हैं तो मंदिर के बाहर बैठे हुए भिखारी की वेशभूषा देखकर वह मन ही मन उसको हीन दृष्टि से देखने लग जाते हैं और अपशब्द कहने लग जाते हैं। पर वह यह नहीं जानते हैं कि ऐसा करने से उनको ना तो दर्शन का फल मिलता है और ना ही भगवान उनकी प्रार्थना स्वीकार करते हैं। मंदिर के बाहर बैठे हुए भिखारी का कभी अपमान नहीं करना चाहिए। यदि आप किसी भिखारी को कुछ दान नहीं दे सकते हैं या कुछ राशि नहीं दे सकते हैं तो आप उसका अपमान भूल से भी ना करें। आप अपने मुख से भगवान का नाम भिखारी से कह सकते हैं, पर भूल से भी कभी भिखारी को हीन दृष्टि से नहीं देखना चाहिए और ना ही उसे कुछ अपशब्द कहना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से केवल और केवल जीवन भर आपको पछताना ही पड़ता है और आपको कंगाली का सामना करना पड़ता है। क्योंकि दोस्तों, यदि आप मंदिर के बाहर बैठे हुए भिखारी से नफरत करते हैं तो वह नफरत आप भिखारी से नहीं करते हैं, सीधे तौर पर ईश्वर से ही नफरत करते हैं। इसलिए मंदिर के बाहर बैठा हुआ भिखारी ईश्वर का ही सेवक होता है, उसका सम्मान भी जरूर करना चाहिए। और नंबर दो है, बहुत से लोग इस गलती को जरूर करते हैं कि यदि भिखारी कुछ मांगते मांगते अचानक किसी महिला या व्यक्ति के पास आ जाता है अथवा उनको छूने लग जाता है तो गुस्से में आकर वह महिला या पुरुष उस भिखारी पर हाथ उठा देते हैं और उसको कह देते हैं कि यहां से चला जा। पर दोस्तों, ऐसा करने पर भी ईश्वर का अपमान माना जाता है और जीवन संकट में पड़ सकता है। भिखारी का अपमान करने पर अथवा भिखारी पर हाथ उठाने पर जिंदगी नरक के समान हो जाती है। भूल से भी कभी मंदिर के पास बैठे हुए भिखारी पर न तो हाथ उठाना चाहिए और ना ही उसका अपमान करना चाहिए। यदि जो ऐसा करता है तो उसको अपने पूरे जीवन भर परेशानियां ही भुगतनी पड़ती हैं। और नंबर तीन है, मंदिर के आसपास या मंदिर के बाहर बैठे हुए भिखारी को कुछ दिए बिना मंदिर से जाना नहीं चाहिए। चाहे आप एक पैसा दीजिए या दस पैसा दीजिए, पर भिखारी को कुछ ना कुछ जरूर देना चाहिए, तभी मंदिर में जाने का फल मिलता है। बिना दिए मंदिर से जाना नहीं चाहिए। मंदिर से यदि आप लौट रहे हैं और अगर आपको भिखारी दिख जाता है तो उसको अपनी समर्थ अनुसार कुछ राशि जरूर दीजिए, या आप राशि नहीं देख सकते हैं तो कुछ खाने की सामग्री भी दे सकते हैं। ऐसा करना भी बहुत शुभ माना जाता है। इसीलिए दोस्तों, मंदिर से बाहर जब आप दर्शन करके आते हैं तब आपको भिखारी से जुड़ी यह तीन गलतियां नहीं करनी चाहिए।